Hi guys welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ nail mehndi cone, जो जो कि घर पे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये एक हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो भी है। जब मैंने natural and long lasting nail mehndi की जो डीआईवाई आप लोगों के साथ शेयर किया था फर्स्ट एंड सेकेंड पार्ट, तो मुझे भर भर के कमेंट आया था कि हमें nail mehndi cone जो है वो घर पे बनाना बताइए। तो ये भर आप लोगों की भरपूर रिक्वेस्ट पे जो है आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो ज़रूर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिए, शेयर भी कर दिया करिए और और भी अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है एक प्लास्टिक का पेपर, जो कि आपको स्टेशनरी की दुकान में दो से तीन रुपए में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अगर नहीं है तो आपके पास जो है थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक का जो पेपर है वो भी आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। वीडियो में दिखाए गए तरीके से आपको बनाना है। जो नॉर्मल कोन हम बनाते हैं उससे बहुत ही ज़्यादा पतला होता है नेल कोन, जैसे स्टार्टिंग में आपने देखा होगा। फ्रेंड्स, अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो अलग-अलग कलर के जो है सिल्वर गोल्ड कलर के जो प्लास्टिक आते हैं उसमें भी आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले गोल्ड बनाया था, मुझे किसी को देना था इसके लिए, बट वीडियो में मैं जो बता रही हूँ वो एक नॉर्मल जो स्टेशनरी की दुकान में मिलता है दो से तीन रुपये का पेपर, उसी से मैंने बनाया है ताकि आप लोगों को भी ख़रीदने में बहुत ज़्यादा आसानी हो। उसके बाद जो है से, सेलो टेप की मदद से मैंने अच्छी तरीके से सिक्योर कर दिया है। स्टार्टिंग की जो नोक होती है उसको भी अच्छी तरीके से सिक्योर करना है। जहाँ जहाँ आपको लगता है कि ज़रूरत है आपको अच्छी तरीके से सिक्योर करना है। जैसे हम नॉर्मल हाथों के लिए मेहंदी का कोन बनाते हैं, इसी तरीके से जो है हमको इस कोन को भी अच्छी तरीके से सिक्योर करना है। फ़र्क ये होता है कि जो नॉर्मल कोन होते हैं वो थोड़े से मोटे और बड़े होते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा पतला होता है। अगर आप इसको देखोगे तो आपने स्टार्टिंग में भी देखा होगा। फ्रेंड्स, टोटली ये आप पे डिपेंड है कि नाखून का जो कोन है आपको कितना छोटा या कितना बड़ा बनाना है, वो टोटली आप पे डिपेंड है। कितना बारीक या कितना मोटा बनाना है टोटली डिपेंड है आपके ऊपर। उसके बाद जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे मेरा कोन जो है वो रेडी हो गया है और उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी मेहंदी। फ्रेंड्स, ये मेहंदी जो आप देख रहे हैं ये ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे डाल रखा है, first part and second part आप देख सकते हैं। Natural and long lasting nail mehndi जो है आप ये सर्च करके भी देख सकते हैं, या मैं एंड स्क्रीन पे भी लगा दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी लिंक आपके लोगों के साथ शेयर कर दूंगी और पिन कमेंट होता है वहाँ पर भी मैं जो है first part and second part जो है आपके साथ शेयर कर दूँगी। उसके बाद जो है जैसे जैसे हम मेहंदी को डालते हैं तब हमको बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत होती है। उसके बाद जो है अच्छी तरीके से जब जब आप इसको डालोगे तो उसके बाद जो है आपको अच्छी तरीके से जो है नीचे की तरफ पुश करना है, because ये थोड़ी सी जो है थिक होती है क्योंकि इसमें हमने मैदा ऐड किया होता है तो ये थोड़ा सा इसमें चिकनाहट होती है, बट कोई नहीं, थोड़ी सी मेहनत लगती है। बट अगर आप एक कोन बनाते हो तो आप इसका इस्तेमाल वन टाइम के लिए अपने हाथों और पैरों पे बहुत ही ईजीली कर सकते हो। एक से दो कोन आप लोगों के लिए मुझे लगता है इनफ है।
उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे जितना भी एक्सेस मेहंदी है उसको निकाल दिया है, जो भी मुझे लग रहा था कि थोड़ी सी ज़्यादा हो गई उसको मैंने निकाल दिया है। और ऊपर का जो पार्ट है वो मैंने कट कर लिया है और ऊपर जो भी एक्सेस मेहंदी थी वो मैंने निकाल दिया है ताकि मुझे जो है इसको सिक्योर करने में बहुत ही ज़्यादा ईजी हो। अगर मेहंदी रहेगी तो मैं सिक्योर नहीं कर पाऊँगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो में दिखाए गए तरीके से जो है आपको अच्छी तरीके से सिक्योर करना है। अच्छी तरीके से जो है आपको सेलो टेप का इस्तेमाल करना है। बिल्कुल भी सेलो टेप लगाते वक्त कंजूसी नहीं करनी है, ताकि जब भी आप ये मेहंदी का जो ये कोन है उसका इस्तेमाल करो तो ये बिल्कुल भी कहीं से खुले नहीं। और अब ये मेरा रेडी हो गया है nail mehndi. Nail mehndi cone बन के अब मेरा रेडी हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं और मैंने वीडियो में आप लोगों को जो है अप्लाई करके भी बताया है। और आप यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम कर देती हूँ ताकि आप लोगों को जो है बहुत ही आसानी से दिखे। और हाँ, बहुत सारे लोग अब बोलेंगे कि हम डायरेक्ट जो मेहंदी है वो क्यों नहीं अप्लाई करें, कोन ही क्यों बनाए। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जब हम डायरेक्ट अप्लाई करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा मेसी हो जाता है, यहाँ वहाँ लग जाता है। लेकिन जब हम कोन की मदद से उसको लगाते हैं तो बहुत ही आसानी से नीट एंड क्लीन तरीके से लगता है। तो बहुत सारे लोगों ने मुझे ये भी क्वेश्चन किया था कि आपका इतना नीट कैसे लगा है, तो मैं बहुत बार जो है कॉटन बड की मदद से भी लगा लेती हूँ या फिर जो है कोन बना के भी लगा लेती हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा नीट लगता है, इधर उधर बिल्कुल भी नहीं फैलता है और बहुत ही आसानी से लग जाता है। और अगर इधर उधर लग भी जाए तो बहुत ही ईजीली हम उसको साफ़ भी कर सकते हैं। जब आप दो कोन बनाओगे तो आपके हाथों और पैरों के लिए वन टाइम के लिए इनफ है। तीन दिन जो है आपको नाइट में इसको लगाना है, सुबह वॉश कर लेना है और आपको जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपके जो नेल्स है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएंगे और दो से तीन महीने बहुत ही आराम से ये जो nail mehndi है ये रहेगी आपके नेल्स पे। और nail mehndi किस तरीके से बनाया जाए, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा, आप वहाँ से भी जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। I hope friends आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही हो, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना और और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more.